हम लंबे समय से थिंकिंग ते आ रहे बेंग, क्या मंगल ग्रह पर जीवन हो सकता है? मंगल तक पहुँचने का प्रयास भारत का मिशन और दुनिया मंगल ग्रह का पता लगाने की खोज में भारत ने भी अपनी जगह बना ली है मार्स ओन अर्बिटर मिशन, जिसे मंगलियान भी कहा जाता है, एक बहुत बड़ी उपलब्धी थी 2013 में लॉंच हुआ यह मिशन भारत को मंगल की कक्षा में पहुँचने वाला पहला एशियाई देश बनाता है M.O.M. एक तक्मी की चमतकार था यह आश्चर्य जनक रूप से कम लागत में भी पूरा हुआ इस मिशन ने भारत की बढ़ती हुई अंतरिक्ष क्षमताओं को दिखाया इसने पूरे देश को प्रेरित किया और दुनिया भर का ध्यान खींचा मंगल ग्रह का पता लगाने की महत्वा कांग्षा रखने वाला भारत अकेला नहीं है संयुक्त राज्य अमेरिका नासा के माध्यम से दशकों से मंगल ग्रह की खोज में अग्रणी रहा है युरोप, रूस और चीन सहित अन्य अंतरिक्ष एजन्सियां भी मंगल ग्रह पर मिशन भेजने के लिए सक्रिय रूप से काम कर रही है मंगल ग्रह के रहस्यों का खुलासा जीवन और अन्य खोजे मंगल ग्रह की खोज का एक प्रात्मिक लक्ष है वहाँ जीवन की तलाश, वैज्यानिक, अतीत या वर्तमान, किसी भी संकेत की तलाश कर रहे है वे मंगल ग्रह की मिट्टी और वाटावरण का विशलेशन करते हैं वे पानी के प्रमान खोजते हैं, जो जीवन के लिए एक महत्वपूर्ण तत्व है जैसा की हम जानते हैं मंगल ग्रह की जलवाईू को समझना बहुत महत्वपूर्ण है हमें यह जानना होगा कि यह समय के साथ कैसे बदली है इससे हमें जीवन की समभावना को समझने में मदद मिलेगी यह हमें अपने ग्रह की जलवाईू प्रणाली के बारे में भी सिखाता है भविश्य के मिशन का उद्देश मंगल ग्रह के नमूने प्रिथवी पर वापस लाना है इससे अधिक विस्तरित विशलेशन संभव हो सकेगा इससे मंगल ग्रह पर जीवन की समभावना के बारे में निश्चित उत्तर मिल सकते हैं भाग चार एक लंबी और कठिन यात्रा अंतर ग्रही ये यात्रा की चुनौतिया मंगल ग्रह की यात्रा करना एक कठिन काम है यह हमारे चंद्रमा से बहुत दूर है इस यात्रा में कई महीने लगते हैं अंतरिक्ष यान को अत्यधिक तापमान और विकिरन का सामना करना पड़ता है मंगल ग्रह पर उतरना भी एक चुनौति है मंगल का बातावरन पतला है इससे नीचे उतरते समय अंतरिक्ष यान की गति कम करना मुश्किल हो जाता है लैंडिंग के दौरान दुरगटनाओं के कारण कई मिशन विफल हो चुके हैं लंबी यात्रा के दौरान अंतरिक्ष यात्रियों को स्वस्थ रखना एक और बाधा है उन्हें विकिरन से सुरक्षा की जरूरत होती है हमें भोजन, पानी और आंकसीजन के लिए सिस्टम विकसित करने की आवश्यक्ता है भाग पांच चैलेंजों पर विजय लाल ग्रह के लिए अनूठी सोच और इनोवेशन इन चुनौतियों के बावजूद वैकनॉलेजिक और इंजीनियर समाधान खोज रहे है प्रणोधन प्रणालियों में प्रगती यात्रा के समय को कम कर रही भी नई सामगरी अंतरिक्ष यान को हलका और मजबूत विकमा रही भी लैंडिंग की नई टोनीटों विकसित की जा रही आर डिस्पाइट में इंफलेटिबल हीट शील्ड्स और सूपर सॉनिक रेट्रो प्रोपल्शन शामिल आर ऐसी टोनीटों मंगल ग्रह पर उतरने को सुरक्षित में अंतरिक्ष यात्रियों पर विधातरण के प्रभावों को कम कहने के लिए शोध चल रहा भी लूप लाइफ सपोर्ट सिस्टम्स विकसित देट जा रहे आर ये सिस्टम हवा, पानी और कच्रे को रिसाइकल कहनेंगे जिससे लंबी अवधी की अंतरिक्ष यात्रा पॉसिबल हो गुड भाग छे वर्ड मंच पर भारत एक मंगल ग्रह जैसा फ्यूचर एमोम के साथ भारत की सफलता ने उसके अंतरिक्ष और फ्रेक्रम को मजबूत थात्या भी दिस ने वैकनॉलेजिटन और एंजिनियर्सों की एक नई पीढ़ी को प्रेरित थात्या भी भारत अब मार्स लैंडर मिशन का लक्ष लेकर चल रहा भी यह अंतरिक्ष अंतेशन में उसकी स्थिती को और मजबूत विल मंगल ग्रह की खोज अंतरराश्ट्रिय सहयोग को बढ़ावा देती भी ग्यान और संसाधनों को साजह काना बहुत जरूरी भी यह वे उन सीमाओं को पार क्याने की अनुमती देता है जो पॉसिबल भी अंतरिक्ष अंतेशन में भारत की भूमी का दुनिया को प्रेरित कर सकती भी यह मानवी अप्रतिभा और द्रड रिजॉल्व की शक्ती को प्रदर्शित कानता भी जैसे जैसे हम ब्रह्माण का पता लगाना अरेरी रखेंगे भारत सबसे हेविगे पॉसिबल का सितारों तक पहुँचेगा और हैवने वाली पीडियों को प्रेरित विल